हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में entrance exam देने वाले हैं, इस वीडियो में हम एप्लीकेशन फॉर्म और entrance test के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का अभी इस बात को लेकर कन्फ्यूजन में है कि जामिया का फॉर्म अभी तक आया नहीं है। तो मैं आपको अर्जेंट अर्जेंट बेस पे ही मैं बता रहा हूँ, आपको सिंपली गूगल पे जाना है, सर्च कर लेना है JMICOE। उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा फाइनल बताता हूँ कि क्या हुआ अब तक। जामिया में जितने भी कोर्सेस हैं, क्लियर मैं समझा दूँ, जामिया में जितने भी कोर्सेज हैं जिसमें entrance के हिसाब से एडमिशन होता है, उन सभी कोर्स का फॉर्म आ गया है। फॉर्म की पहले ही थोड़ा रिमाइंड कर दें, क्लास फर्स्ट, सिक्स, नाइन्थ और, और ये प्री और स्कूल में नर्सरी और प्री में जो एडमिशन होता है जामिया में, उसके फॉर्म आ चुके हैं। वही यूजी, पीजी, यूजी के अंदर जामिया में जितने भी कोर्स है, पोस्ट ग्रेजुएट में जितने भी कोर्स है, बीटेक, बीआर्क और Diploma एडवांस, इन सभी कोर्सेज के फॉर्म आ चुके हैं। स्कूल के लिए आपको इससे फॉर्म इस, इस लिंक से फॉर्म फिल करना है और यूनिवर्सिटी के लिए आपको इस लिंक के थ्रू फॉर्म फिल करना है। बाकी इनके प्रोस्पेक्टस भी अवेलेबल है, ये स्कूल का प्रोस्पेक्टस है, ये Jamia Millia Islamia University यानी यूजी पीजी Diploma का अवेलेबल है। इसके साथ ही पीएचडी का भी फॉर्म अवेलेबल है, पीएचडी के लिए इस लिंक के थ्रू फॉर्म फिल करेंगे। तो मैं फिर से रिमाइंड कर दूँ, जामिया में जितने भी कोर्स है उन सभी कोर्स का entrance test का फॉर्म आ चुका है। बाकी entrance exam की बात करें तो इनके सारे एग्जाम जो है एंड मई से, एंड मई से पूरे जून तक इनके एग्ज़ाम चलेंगे। बाकी बहुत सारे स्टूडेंट्स का एडिटिंग को लेकर है कि उसको लेकर कब आएगा क्या आएगा, तो जस्ट फॉर्म के जस्ट लास्ट डेट होंगे। फॉर्म जब जैसे ट्वेल्व मई को आपका फॉर्म खत्म हो रहा है तो थर्टीन मई से फिफ्टीन मई के बीच में आपके फॉर्म एडिट होंगे, जो कि उस पर वीडियोज़ आएगी। आपको फिलहाल घबराने की ज़रूरत नहीं है, मगर यह है कि आपको बस ये कि अपडेटेड रहना है। दूसरा ये कि जो भी बच्चे फॉर्म फिल कर रहे हैं वो एक बात का ख्याल रखेंगे, वरना उसके साथ दिक्कत खड़ा होगा। क्या होगा, वो अपना ईमेल आईडी और जो अपना पासवर्ड बनाए हैं उसको हर वक्त हर एक दो चार दिनों पे लॉगिन करते रहना है, ताकि उनका आईडी एक्टिव हो। क्योंकि जब उनके एडमिट कार्ड आएंगे तो उनको ही अपने ईमेल आईडी से डाउनलोड करना पड़ेगा। जैसे आज के टाइम में जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म दिख रहा है उसी वाले सेक्शन से जाके आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो जब आप डाउनलोड करेंगे और, और डाउनलोड करने के लिए आपको ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी, तो होता ये कि बच्चे जब लॉगिन नहीं करते तो वो आईडी ब्लॉक हो जाता है, इसलिए ये बंद हो जाता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप वीक में एटलीस्ट एक बार लॉगिन कर लें ताकि आपका आईडी एक्टिव हो, एक्टिवली काम करे। बाकी अगर किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट कर दीजिएगा, और आने वाले जो भी अपडेट्स आते हैं उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.